आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, बुलबुल ने एक प्रमुख समाचार पत्र में एड्स-एक जानलेवा लक्षण पर एक लेख पढ़ा। उसे याद था कि कुछ दिन पहले उसके स्कूल में एड्स विषय पर एक प्रतियोगिता भी रखी हुई थी। उसमें प्रतिभागियों ने इस रोग के कारण, फैलने के तरीके, लक्षण और बचाव के संबंधित उपायों के बारे में बताया था। एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते बुलबुल अपने उन दोस्तों को भी एड्स बीमारी के बारे में विस्तार से समझाना चाहती थी जिन्हें इसके बारे में कुछ नहीं पता था। कम से कम तीन ऐसे रास्ते बताए जिसके जरिए एड्स पीड़ित से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं, यानी कि एड्स किस व्यक्ति में फैल सकता है, यह हमें तीन रास्ते बताने हैं। ठीक है, तो पहला जो इंजेक्शन है, ठीक है, इंजेक्शन है या जो टीकाकरण है, उस इंजेक्शन तथा टीकाकरण के लिए जो संदूषित, संदूषित सिरिंज या फिर जो सुई है, सुई के इस्तेमाल से, या फिर जो शेव बनाने के लिए संदूषित जो ब्लेड है, ठीक है, उस ब्लेड का अगर इस्तेमाल किया जाए तो ये एड्स हो सकता है। यानी कि अगर किसी एड्स पीड़ित को वह सुई लगाई गई या शेव में जो ब्लेड इस्तेमाल करी गई, अगर वह किसी दूसरे व्यक्ति को इस्तेमाल करी गई तो प्रयोग के कारण एड्स हो सकता है। ठीक है, तथा ज़रूरतमंद को जो एचआईवी वायरस वाला, एचआईवी वायरस वाला अगर रक्त चढ़ा दिया जाए तो भी एड्स हो सकता है। ठीक है, और जो एड्स पीड़ित व्यक्ति है अगर उसके साथ असुरक्षित, असुरक्षित जो यौन संबंध रहते हैं, उन असुरक्षित यौन संबंध स्थापित करने के कारण भी क्या हो सकता है, एड्स हो सकता है। तो यह था प्रश्न का उत्तर। आशा है कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।